नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वक्त हो गया है Rajdharm का। अगर हम Rajdharm की बात करते हैं तो किसी भी राजनीतिक दल का Rajdharm क्या होता है? सिर्फ वोट पाना या वंचित और कमजोर के साथ हमेशा खड़े होना? ये बात मैं आपसे इसलिए पूछ रही हूं क्योंकि उत्तर प्रदेश के अयोध्या में बारह साल की एक बच्ची के साथ रेप हुआ। हैवान उसका वीडियो बनाते रहे, वीडियो दिखाकर उसे ब्लैकमेल भी करते रहे और लगातार उसके साथ हैवानियत की जाती रही। लेकिन आरोपी रसूखदार है, एक पार्टी का लीडर है, सांसद का करीबी है और इसलिए उसे बचाया जा रहा है। लेकिन हमारा Rajdharm है सच्चाई को दिखाना, भ्रम को दूर करना और हकीकत को आपके सामने लेकर आना। आज मैं आपको अयोध्या गैंग रेप का एक एक फैक्ट दिखाने जा रही हूं। moeed khan के रसूख को भी बताऊंगी, अखिलेश यादव पर क्यों सवाल उठ रहे हैं ये समझाऊंगी। साथ ही आपको दिल्ली में रोड रेज में हुए एनकाउंटर का सच भी बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले बात अयोध्या की होगी, गैंग रेप की होगी। बच्चे की उम्र महज बारह साल है, ना दुनिया की समझ है ना दुनियादारी की समझ है। जब तक कि दुनियादारी की समझ आती तब तक उसे इतना गहरा जख्म मिल गया जिसकी टीस शायद ही कभी कम होगी। अयोध्या के भदरसा की रहने वाली एक बारह साल की छोटी बच्ची के साथ दरिंदगी हुई और आरोप moeed khan पर लगा। ये moeed khan आखिर है कौन जिसकी आवाज सीएम योगी आदित्यनाथ को अयोध्या में खुद उठानी पड़ी? जी हां, खुद सीएम को सामने आना पड़ा। आपको इसके बारे में बताऊंगी, गैंगरेप की पूरी कहानी भी बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले इसमें एक अपडेट आप जान लीजिए। गैंगरेप पीड़िता की मां ने इंसाफ के लिए अयोध्या के अयोध्या से इस वक्त लखनऊ पहुंच गई हैं। एक तस्वीर मैं आपके सामने रख रही हूं। लखनऊ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से पीड़ित की मां ने मुलाकात की, इंसाफ की फरियाद लगाई। ये तस्वीर उसी मीटिंग की है जो अब से महज कुछ घंटे पहले ही हुई है। इस पीड़ित की मां ने अपना पूरा दर्द सीएम योगी आदित्यनाथ के सामने रखा, अपनी बच्ची के लिए इंसाफ की मांग की। सीएम योगी ने भी इंसाफ दिलाने का पूरा भरोसा दिया है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि जब योगी इंसाफ दिलाने का भरोसा दे ही रहे हैं तो अब तक आरोपी के घर पर बुलडोजर एक्शन क्यों नहीं हुआ? तो आपको इसकी वजह और आरोपी के रसूख के बारे में जानना जरूरी हो जाता है। लेकिन पहले आप ये जानिए कि आखिर पूरा मामला क्या है। दरअसल बारह साल की गैंगरेप पीड़िता उसी भदरसा की रहने वाली है जहां का रहने वाला है moeed khan, जिसका चेहरा इस वक्त आप यहां IndiaTV पर देख रहे हैं।
moeed khan की एक बेकरी शॉप है जिसकी बिल्डिंग में पुलिस की चौकी चलती थी, जो समाजवादी पार्टी का एक बड़ा नेता है और सांसद का भी करीबी है। पीड़िता चार बहनों में सबसे छोटी है। वो मजदूरी करके घर लौट रही थी और जब वो moeed khan के बेकरी के पास से गुजरी तो उसे बिस्किट देने के बहाने बेकरी में बुलाया गया और उसके बाद उसके साथ गैंग रेप किया गया। ये वारदात पिचहत्तर दिन पहले हुई थी, लेकिन खुलासा अब जाकर हुआ जब उस बच्चे के पेट में दर्द हुआ।
तो वही राजू मोहित रहे, कहीं यहाँ तुस पापा ले जा, तो वहाँ पर जौन बाटे राजू भी रहे मोहित, तो सब वीडियो बनाए, वीडियो बनाए के ओके बाद मैंने फिर हमार बिटिया के लेके आए तो पूछे एक दो महीने के बाद का भवा, तो कहें कि जौन वैसे ऐसे राजू मोहित करे हैं। गए जांच कराएं, जांच पे निकला दो महीने का लड़का। फिर चौकी गए, चौकी पर नहीं सुनवाई भा, फिर थाना आए, थाना पर कहें जौन बाटे उनका नाम काट दिया, राजू का नाम डाला, फांसी हुआ उनका।
पीड़िता की मां जिस moeed khan का नाम ले रही हैं, जो गैंग रेप का मुख्य आरोपी है, वो समाजवादी पार्टी का एक बड़ा लीडर है। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले समाजवादी पार्टी ने उसे भदरसा का नगर अध्यक्ष बनाया था। ये लेटर समाजवादी पार्टी के अयोध्या के जिला अध्यक्ष पारसनाथ यादव का ही है। आज से ठीक एक साल पहले यानी कि एक अगस्त दो हज़ार तेईस को ये लेटर जारी किया गया, जिसमें समाजवादी पार्टी के नगर अध्यक्षों के नाम लिखे हुए थे। तीसरे नंबर पर moeed khan का नाम लिखा हुआ है और नाम के आगे भदरसा लिखा हुआ है। आगे उनका फोन नंबर भी लिखा हुआ है, जिसे हमने फिलहाल के लिए ब्लर कर दिया है। इस आदेश में ये कहा गया था कि राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव और प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल के आदेश पर नियुक्ति की जाती है। moeed khan को फैजाबाद के सांसद अवधेश प्रसाद का बेहद करीबी माना जाता है। अगर आप इंटरनेट पर जाकर ढूंढने की कोशिश करेंगे, गूगल करेंगे, तो अवधेश प्रसाद और moeed khan की कई सारी तस्वीरें आपको मिल जाएगी, जिनमें से एक तस्वीर मैं भी आपके सामने रख रही हूं। अवधेश प्रसाद के राइट साइड में moeed khan बैठा हुआ है और उसके कंधे पर किसका हाथ है? अवधेश प्रसाद का हाथ है। ये वही moeed khan है जिस पर बारह साल के बच्चे के साथ दरिंदगी करने का आरोप है। पिचहत्तर दिन पहले भदरसा में आखिर क्या हुआ था, moeed khan ने कैसे इस बच्ची के साथ दरिंदगी की थी, इसे लेकर आप जानेंगे तो दहल जाएंगे। बिस्किट लेने के बहाने छोटी बच्ची, बारह साल की उम्र, क्या उम्र होती है बारह साल की उम्र, कोई समझदारी नहीं होती, मासूमियत होती है। वो बच्ची अपनी चार बहनों में सबसे छोटी, वो मजदूरी करके घर लौट रही थी और तभी उसे बिस्किट देने के बहाने बेकरी शॉप में बुलाया गया। moeed khan के नौकर ने बच्ची का बकायदा मुंह दबाया, वो मासूम, सोचिए, सिर्फ बिस्किट लेने के लिए शॉप के अंदर पहुंची थी, उसे क्या पता था उसके साथ क्या हो जाएगा। उसे जबरन अंदर खींच लिया गया। उस वक्त मोहित का नौकर राजू ने उसका मुंह दबा दिया। आरोप यह है कि moeed khan ने बच्ची के साथ हैवानियत की और उसका नौकर राजू दूर से पूरी वीडियो बनाता रहा। पीड़िता का कहना है कि मोहित के बाद उसके नौकर राजू ने भी उसका बलात्कार किया और वीडियो दिखाते हुए उसे धमकी तक दी। सोचिए, बारह साल की बच्ची, उसके ऊपर क्या बीती होगी, उसके दिमाग पर क्या असर हुआ होगा। उसे वो वीडियो दिखाकर धमकी दी गई कि अगर इसके बारे में उसने किसी को भी कह दिया तो इसका वीडियो वायरल कर दिया जाएगा। और इसी के आड़ में वो पीड़िता को लगातार ब्लैकमेल करता रहा, उसके साथ हैवानियत करता रहा। अब जब मामला सबके सामने आ गया है तो वो बेकरी शॉप में फिलहाल काम बंद है।
हम इस समय अयोध्या जिले के पूरा कलंदर थाना के अंतर्गत आने वाले भदरसा इलाके में मौजूद हैं, जहां पर ये वही बेकरी है जहां पर पीड़िता के साथ गैंगरेप किया गया। बताया जाता है कि moeed khan, जो कि समाजवादी पार्टी से ताल्लुक रखता है, इस बेकरी का मालिक है और आप देख सकते हैं कि समाजवादी पार्टी का जो झंडा है वो भी इस बेकरी पर लगा हुआ है, जो कि इसकी पॉलिटिकल कनेक्शन को इस्टेब्लिश करता है। पता लगता है कि अब से लगभग दो महीने पहले पीड़िता को राजू नाम का एक शख्स इसी बेकरी में ले लेके आता है। नौकरी दिलाने के नाम पर वादा किया जाता है कि उसको नौकरी दिलाई जाएगी, लेकिन जब वो यहाँ आती है तो उसके साथ गलत काम किया जाता है, गैंगरेप किया जाता है और बाकायदा मोबाइल से वीडियो उसका बना लिया जाता है। और ये भी कहा जाता है कि अगर वो किसी को इस बात की शिकायत करेगी तो उसका ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया जाएगा। फिलहाल बेकरी में आप स्थिति देखिए कि बेकरी में जो दो चार लोग हैं वो फिलहाल मौजूद हैं, लेकिन फिलहाल बेकरी में जो बनने का, बनाने का और जो बेकरी आइटम बनाने का कार्य होता था वो फिलहाल नहीं हो रहा है। बेकरी को फिलहाल बंद किया गया है और एम्प्लॉय यहाँ पर ज़रूर मौजूद हैं, लेकिन फिलहाल किसी भी तरीके का काम नहीं किया जा रहा है। अंदर से जो गेट है उस गेट को ज़रूर यहाँ पर बंद कर लिया गया है। आरोपी जो moeed khan है, राजू है, दोनों को अयोध्या पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन जो देर से कार्रवाई हुई उसको लेकर के भी तमाम लोग सवाल उठा रहे हैं। पता ये चला है कि जो हिंदू संगठन हैं उन्होंने इस मामले में जब धरना प्रदर्शन किया, बड़े अधिकारियों तक मामला पहुंचा, भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारियों तक मामला पहुंचा, तब इस मामले में कार्रवाई शुरू हुई। लेकिन पता यह भी चलता है जो पीड़ित परिवार है उसका ये भी कहना है कि शुरुआत में उसकी शिकायत को पुलिस की तरफ से रजिस्टर नहीं किया गया, उनकी शिकायत को एंटरटेन नहीं किया गया, क्योंकि moeed khan का राजनीतिक रसूख है, उसकी यहाँ पर बाकायदा बेकरी है, उसके जो घर का परिसर है वहां पर बैंक है और उसी परिसर में पुलिस चौकी भी पहले हुआ करती थी। लेकिन इस मामले के सामने आ जाने के बाद से पुलिस की जब भद्द पिटना शुरू हुई तो पुलिस ने चौकी को वहां से हटाया और इसके बाद moeed khan और राजू को गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन जिस तरीके से अयोध्या पुलिस की इस मामले में शुरुआती तौर पर कार्यशैली रही है उसको लेकर के पीड़ित परिवार कहीं ना कहीं नाखुश दिखा। हालांकि अब जब दोनों आरोपियों की गिरफ्तारी हो गई है तो पीड़ित परिवार चाहता है कि दोनों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो।
कितना गंभीर ये मामला है, जरा आप इसे समझिए। बारह साल की बच्ची अगर वो पढ़ाई कर रही होती तो छठी या सातवीं कक्षा की स्टूडेंट होती। सोचिए कितनी छोटी है वो जिसके साथ ये दरिंदगी की गई, उसे ब्लैकमेल किया गया और अब जब उसके पेट में दर्द होने लगा, उसे डॉक्टर के पास पहुंचाया गया, उसका इलाज कराया गया, तब जाके मामले का खुलासा हुआ। और हद तो ये हो गई कि पीड़िता की मां जब इंसाफ मांगने के लिए पुलिस के पास गई तो वो भदरसा पुलिस चौकी में भी उसकी सुनवाई नहीं हुई। क्यों? क्योंकि भाई सरपरस्ती अगर किसी बड़ी पार्टी के बड़े लीडर की हासिल हो किसी को, तो कोई भी काम क्यों करेगा, कोई भी एक्शन क्यों लेगा। चौकी इंचार्ज ने moeed khan के खिलाफ शिकायत दर्ज करने से इनकार कर दिया। वो कई बार चक्कर लगाती रही लगाती रही, लेकिन चौकी इंचार्ज ने एफ I R तो दूर, कंप्लेन तक दर्ज नहीं की। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह थी कि भदरसा में जिस बिल्डिंग में चौकी चल रही थी वो बिल्डिंग moeed khan की है।
चेयरमैन का चुनाव समाजवादी पार्टी का कैंडिडेट जीता, सांसद भी तो फैजाबाद से समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट जीता ही जीता है। लेकिन जिस तरीके से चौकी को फिलहाल यहां से हटाया गया है, चौकी में अब ताला लग गया है। देखिए, स्वतंत्र कुमार मौर्य एस आई चौकी प्रभारी भदरसा, और अब फिलहाल यहां पर ताला लग गया है। वजह बताई जा रही है कि जो ज़मीन है वो ग्राम समाज की हो सकती है, लेकिन बताया जा रहा है कि moeed khan ने चौकी के लोगों को दिया था इसको रखने के लिए। हालांकि ये ऐसे फैक्ट्स हैं जो कि जांच के बाद साफ हो पाएंगे कि इस पूरे मामले का सच क्या है। लेकिन फिलहाल जो भदरसा चौकी है उसको यहां से स्थानांतरित कर दिया गया है, चौकी को यहां से बंद कर दिया गया है, नई जहां चौकी को शिफ्ट कर दिया गया है। और यही आरोप भारतीय जनता पार्टी के लोग लगा रहे हैं कि चूंकि moeed khan की जमीन पर चौकी बनी हुई थी, इसीलिए चौकी के जो लोग हैं वो पूरी तरीके से प्रभाव में थे और शुरुआत में इस मामले में एफ I R दर्ज करने में आनाकानी कर रहे थे और कई तरीके के आरोप बी जे पी के लोगों ने लगाया है।
moeed khan का रसूख का अंदाजा आपने लगा ही लिया होगा। जिसकी बिल्डिंग में थाना चलता हो, जिसकी बिल्डिंग में बैंक हो, जो सांसद का करीबी हो, उसका इलाके में तो रसूख होता ही है। लेकिन कहा जाता है ना कि कानून के हाथ लंबे होते हैं और एक चिंगारी ही आग लगाने के लिए काफी होती है। पीड़िता अति पिछड़ा समाज से आती है। जब इस बात की भनक स्थानीय समाज सेवी संगठनों और हिंदूवादी संगठनों को लगी तो उन्होंने इंसाफ के लिए अपनी आवाज उठाई। वे पीड़ित परिवार से मिलने के लिए पहुंचे, आरोपियों को सजा दिलाने के लिए बाकायदा प्रोटेस्ट किया गया। पीड़ित परिवार को लेकर कलंदरपुरा थाने पहुंचे, जहां थाना इंचार्ज ने मुकदमा दर्ज किया। हंगामा हो चुका था, प्रोटेस्ट हो रहा था, अब तो मामला दर्ज करना ही था। साथ ही हिंदूवादी संगठनों के प्रेशर में कार्रवाई भी की गई। पुलिस ने दोनों आरोपियों को इस मामले में गिरफ्तार कर लिया है।
मैं वहाँ गई थी बेकरी के पास और moeed khan हमको बुलवाए अंदर, कहीं जीरा पापा ले लो। फिर पता नहीं क्या हमको कौन सी दवा खिला दिए, हमको पता नहीं था। फिर मैं वहाँ बहुत देर रात तक रही, फिर वहाँ से वापस आई। लगातार ऐसे दो महीने बुलाते थे, जीरा पापा देते थे, मेरे साथ गंदा काम करते थे। और दो महीने बाद जब एक दिन और बुलाए तो फिर मैं बहुत रात भर वहीं रह गई। मुझे दवा खिला दिए लोग, मेरे साथ बलात्कार किए। तो मेरी मम्मी मुझे ढूंढते ढूंढते वहाँ बाग में हमको निर्वस्त्र पाई। तो ये सब मुझे जब पता चला तो मैंने कहा एप्लीकेशन नहीं दिया आपने? तो उसने कहा कि चौकी पर देते हैं, वहाँ moeed khan आके बैठ जाते हैं, कुछ होता ही नहीं है। तो मैंने कहा कि चलिए मैं लेकर चलती हूँ। तो मैं उनको लेकर के थाने पे गई, एप्लीकेशन दिया। तो एस ओ साहब ने कहा आप एक नाम हटा दीजिए, आपका मुकदमा अभी दर्ज कर देंगे। तो मैंने कहा नाम नहीं हटेगा, जब वो अपराधी है तो कैसे नाम हटा दें। हम लोग नाम नहीं हटाए। वहाँ बैठे रहे चार बजे तक। जब मीडिया में सारा एप्लीकेशन घूमने लगा तब ये जाके एस पी सिटी के दबाव में मुकदमा लिखे।
पीड़िता गरीब परिवार से आती है, उनकी मां मजदूरी करती हैं, पिता का दो साल पहले ही निधन हो गया। घर का गुजारा मां और बहनों की मजदूरी से मिले हुए पैसों से ही चलता है। पीड़िता चार बहनों में सबसे छोटी है। दूसरी तरफ आरोपी moeed khan, वो बड़ा रसूखदार है, समाजवादी पार्टी का लोकल लीडर है और लोकल लीडर की साख तो कुछ ज्यादा ही होती है हर तरीके के लोगों में। भदरसा में बेकरी शॉप चलाता है और उसकी कई सारी बिल्डिंग्स है जिसमें बैंक भी चल रहा है, पुलिस चौकी भी चल रही थी। समाजवादी पार्टी के सांसद अवधेश प्रसाद का करीबी बताया जाता है और ऐसे में पीड़ित परिजन डरे हुए हैं, वो इंसाफ की मांग कर रहे हैं।
हम इस समय अयोध्या में मौजूद हैं। अयोध्या में भदरसा इलाके में ये वही घर है पीड़िता का। हमारे साथ पीड़िता के जो भाई हैं और बहन है वो मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। कैसे बेटा आप लोग को जानकारी मिली कि आपकी बहन को लेकर के गए हैं बहला फुसला के, किसके नाम पे?
वो खेत से निरा कर आ रहे थे तो वो बोला कि जीरा आकर जीरा पापा लेकर जाओ, तो उन्हीं के साथ गंदी हरकत की,
जीरा खिलाने के लिए बेकरी पे लेके गए,
उसीलिए गंदी हरकत उन लोग के लिए।
उसके बाद गंदी हरकत कर दी।
दोनों लोग, राजू और मोहित।
आप इन लोग को पहले से जानते थे? पहले लोग घर आपके आते थे कभी?
हाँ आते थे।
कैसे पता लगा कि आपकी बहन के साथ गंदी हरकत की? बहन ने बताया क्या इस बारे में?
नहीं, बहन के पेट में पेट में ना धीरे धीरे दर्द होने लगा तो सब बात बताने लगी ऐसे ऐसे है।
तब उसने बताया कि गलत हरकत हुई है। अब आप लोग क्या चाहते हो, इस मामले में क्या होना चाहिए बेटा?
इस मामले में हम लोग चाहते हैं कि उनको बुलडोज़र चलना चाहिए और दो दो लोग को फांसी देना चाहिए।
पीड़ित परिवार में है भाई और बहन, उनका कहना है कि जो उनकी बहन है वो फिलहाल जिला अस्पताल में भर्ती हैं और उनकी कंडीशन जो है वो डेंजर से बाहर है, यानी कि खतरे से बाहर है। और सभी का कहना है पीड़ित परिवार में कि जो भी आरोपी हैं उनके घर पर बुलडोजर चलना चाहिए, उनके घर पर कार्रवाई होनी चाहिए और फांसी की सजा हो, ये कहना है पीड़ित परिवार में जो पीड़िता की बहन है और उनके भाई का।
ayodhya gang rape के आरोपी moeed khan को लेकर बीजेपी और समाजवादी पार्टी बीजेपी इस वक्त समाजवादी पार्टी पर अटैकिंग मोड में है। बीजेपी नेता राकेश त्रिपाठी ने इसे लेकर सोशल मीडिया पर एक पोस्ट रखा। moeed khan समाजवादी पार्टी का भदरसा नगर अध्यक्ष है और एक बारह वर्षीय पिछड़े समाज के बच्चे की गैंगरेप का मुख्य आरोपी है। घिनौने अपराध के आरोप पर सांसद अवधेश प्रसाद का भरोसे का हाथ है। आरोपी खास वोट बैंक का है और पीड़ित पीडीए का हिस्सा। अब सपा खामोश है, शायद लड़कों से गलती हो गई है। इससे पहले कल विधानसभा में योगी आदित्यनाथ ने ही समाजवादी पार्टी पर अटैक किया था।
अयोध्या का यह मामला है जिसमें अयोध्या में मोइन खान, जो समाजवादी पार्टी का नेता है, अयोध्या के सांसद की टीम का सदस्य है, बारह वर्षीय एक नाबालिग बच्ची के साथ दुष्कर्म का कृत्य में शामिल पाया गया। अभी तक समाजवादी पार्टी ने उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं की है। मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं कि ये सब क्या है। अब क्या ये कोई समाजवादी पार्टी ना बोले? आपका एक्टिव मेंबर है, आपके सांसद के साथ बैठ रहा है, खा रहा है, उनके साथ चल रहा है, लेकिन इस प्रकार के, और यह अति पिछड़ी जाति से जुड़े हुए एक बालिका से जुड़ा हुआ मामला है और इस प्रकार की घटिया हरकत में वह लिप्त है, लेकिन तब भी उसको हल्केपन से उड़ाने का काम होता, यानी हल्केपन से लेने का काम होता है।
cm yogi कह रहे हैं कि moeed khan सांसद अवधेश प्रसाद का करीबी है, इसलिए समाजवादी पार्टी इस मामले में बड़े हल्के में कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। वो akhileshyadav पर भी सवाल उठा रहे हैं, लेकिन फैजाबाद के समाजवादी पार्टी के सांसद अवधेश प्रसाद कह रहे हैं कि उन्हें घटना के बारे में अभी जानकारी नहीं है। सोचिए, उनके अपने संसदीय क्षेत्र में घटना घट जाए, उनके अपने करीबी के ऊपर इतना गंभीर आरोप हो और वो ये कह रहे हैं कि उन्हें घटना के बारे में अभी जानकारी नहीं है।
जो आरोपी है बच्ची के बलात्कार का, वो आपका करीबी बताया जा रहा है, आप जानते हैं उसे?
If इसमें अरे सुनो भाई,
जी सर प्लीज।
आप जो है
जी जी
ये बात जो पूछ रहे हो, मैं कल फैजाबाद अयोध्या जा रहा हूँ, जानकारी लूंगा।
जी जी कल CM CM ji sir sir
अरे भाई let let me show
Awadhesh जी तस्वीरें भी देखिए, आपकी तस्वीरें
let तस्वीरें तो आपके भी साथ है, तस्वीरें तो जब से हम जीत के आए हैं,
ये देखिए ना आपके साथ।
सुनिए, जिस जब से हम जीत के आए हैं हजारों हजार लोगों की तस्वीरें, देश के तमाम राज्यों के लोग आ रहे हैं, रोज रोज फोटो लेते हैं। कोई कहता हमें यहाँ हाथ रख दो, कोई कहता सिर पर रख दो। अब आप भी आए हैं, आपके साथ भी मेरा फोटो हो रहा है। तो सुनिए,
Moeed Khan को जानते हैं सर आप? एक पूछ रहा हूँ बस इतना बता
मोहित खान को जानते हैं? मोहित खान को
नो सुनिए, अरे भाई सीएम को तो देखो ऐसा है, दिल्ली वाले परेशान किए हैं।
दीजिए, नहीं जानते क्योंकि सीएम का बयान आया है सर।
And at that time my honourable chief minister of Uttar Pradesh he is very very disturb.
वो भदरसा के नगर अध्यक्ष भी बताया जा रहा है आपके।
इसी इसीलिए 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 कल बोल गए हमें सम्मान मठ में मिलेगा। प्रभु श्री राम दिल्ली वालों को ऐसी बुद्धि दे कि हमारे चीफ मिनिस्टर को disturb
बस ये छोटा सा सवाल है सर, बारह साल की बच्ची है सर, बारह साल की बच्ची, देखो
अब आखिरी सवाल, मोहित खान को नहीं जानते क्या आप? क्योंकि बारह साल के बच्चे
no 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 no
rape हुआ है, गर्भवती हो गई, राजू खान, मोहित खान।
मोहित खान को नहीं जानते?
ऐसा है, सुनो, मैं जा रहा हूं कल
जी जी सर कल जी ठीक है,
फैजाबाद अयोध्या जा रहा हूं।
बात तो
जैसा आप लोग कह रहे हो, अगर ऐसी कोई घटना है तो कोई भी दोषी बचने न पावे। मैं जा रहा हूं कल। उसके बाद
सीएम बयान दे रहे, सीएम से बड़ा तो कुछ नहीं होता वो जो मतलब राज्य में।
सीएम जो बोल रहे हैं, सीएम जो बोल रहे हैं।
सीएम तो परेशान है, सीएम के पास मेरे पास दवा नहीं है। सीएम की दवाई तो भैया केंद्र वालों।
आप सोचिए, ये उस इलाके के सांसद हैं, मामले की गंभीरता तक नहीं समझ रहे हैं। बारह साल की छोटी सी बच्ची के साथ इतना इतना जघन्य अपराध किया गया, एक बार भी उन्होंने ये तक नहीं कहा कि मुझे इस घटना पर बहुत अफसोस है। बाकी बातें राजनीति करने के लिए तो तमाम बातें कहते, योगी आदित्यनाथ को दिल्ली वाले परेशान कर रहे हैं, उनके पास उसकी कोई दवा नहीं है, लेकिन उनके अपने क्षेत्र की एक छोटी सी बच्ची, अरे छोड़ दीजिए वो किसी भी जाति के आती हो, दलित हो, S C S T O B C हो या फिर सामान्य वर्ग से आती हो, उससे क्या फर्क पड़ता है। लेकिन एक बच्ची के साथ इतना जघन्य अपराध हो गया और इतना हल्के में अवधेश प्रसाद बयान दे रहे हैं कि अभी एक दिन बाद वो जाएंगे, जाएंगे तो मिलेंगे, मिलेंगे तो काम करेंगे। क्या सांसद का ये रवैया होना चाहिए? दो दिन पहले यानी इकतीस जुलाई को जब अवधेश प्रसाद संसद से बाहर निकल रहे थे, तब भी उनसे जब सवाल पूछा गया तो उनका जवाब यही था, ढाक के तीन पात।
मैंने भी कहा कि I am not aware of the fact unless until, जब तक हमको कोई जानकारी न हो तो I am not able to say, I am not able to utter anything, any words regarding matter. अब हम जानकारी ले लेंगे, जानकारी ले लेंगे तब कोई बात आपसे बता पाएंगे।
सर, लेकिन हर जगह मीडिया में ये बातें सामने हैं, फोटो वीडियो सब कुछ सामने है उस।
Let me know, let me know about the accidents, about the matter, whatever you like to ask me. So let me, let me, let me inquire, let me see, तभी तो हम बोल पाएंगे।
इकतीस जुलाई से लेकर दो तारीख का दिन आ गया और अभी भी let me know, मुझे जानने दीजिए, मुझे जानकारी जुटाने दीजिए। अरे कैसे सांसद हैं फिर, अगर आपका सूचना तंत्र इतना कमजोर है कि आपको अब तक यही नहीं पता चला कि हुआ क्या। अयोध्या में गैंगरेप का मुख्य आरोपी moeed khan, इसके ऊपर कार्रवाई की गई है। सोचिए जरा, स्थानीय सांसद, उनके क्षेत्र में एक पीड़िता के साथ गैंगरेप हुआ, रेप का आरोप उनके करीबी पर लगा, लेकिन अड़तालीस घंटे बीत जाने के बाद भी वो ये कह रहे हैं कि उन्हें घटना की जानकारी नहीं है। वो वजह बता रहे हैं कि जब वो क्षेत्र में जाएंगे तो वो जानकारी जुटाएंगे। सोचिए, युग तो संचार क्रांति का है। फिलिस्तीन और इजराइल में क्या हो रहा है, अमेरिका में क्या हो रहा है, ये मिनटों में जान लेते हैं, लेकिन सांसद जी अपने ही संसदीय क्षेत्र के बारे में जानकारी नहीं जुटा पा रहे हैं। इसलिए तो यूपी सरकार के मंत्री संजय निषाद भी समाजवादी पार्टी पर मुस्लिम कार्ड खेलने का आरोप लगा रहे हैं।
का नेता ही नहीं है, वर्तमान सांसद जी के संरक्षण में पलने वाला है और उनके पिछले सरकारों के समय से उसके घर में पुलिस चौकी भी चल रही थी। हमारे संज्ञान में आने के बाद रात में पुलिस चौकी में, और वो अभी संरक्षण दे रहे हैं और उसके तरफ से सपा नेता पैरवी भी कर रहे हैं। और अगर इसी तरह से रात पूरे देश में, प्रदेश में निषाद गांव में समाजवादी पार्टी को घुसने का न घुसने का लेवी लग जाए। और इसी से अंदाजा लगा सकते हैं, एक तो सफाई है वह एक विशेष वर्ग का है, हम लोग दंगा नहीं चाहते, उसे सपा उस पर जो है सपा के नेता उस पर पैरवी कर रहे हैं। और विशेष वर्गों में इस तरीके का संरक्षण देना सपा बंद करे, नहीं तो ये उत्तर प्रदेश है यहाँ आज तो है। मैं तो सभी दलों से और सबसे अपील किया कि चूँकि सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के नाते ऐसे जगहों पर जहाँ इस तरह का न्याय होता है बच्चियों के साथ, वहाँ मतलब जाना और सार्वजनिक करना उचित नहीं है, लेकिन न्याय बहुत ज़रूरी है।
अयोध्या में गैंगरेप का मुख्य आरोपी मोहित गिरफ्तार है, उस पर पुलिस की कार्रवाई अब शुरू हुई है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पीड़ित परिवार को इंसाफ दिलाने का भरोसा भी दिया है, लेकिन सवाल अखिलेश यादव पर है, वो अपने नेता पर एक्शन कब लेंगे? क्या उनके लिए महिला सुरक्षा से ज्यादा मुस्लिम वोट बैंक जरूरी है? लेकिन दूसरी ओर दिल्ली में सिमरनजीत की हत्या और यहां पर पकड़ा कौन गया? माजिद। पुलिस ने उसे एनकाउंटर करके धर दबोचा। दरअसल दो दिन पहले दिल्ली के गोकुलपुरी में रोड रेज में तीस साल की सिमरनजीत की हत्या हो गई थी। हत्या का आरोपी हिस्ट्री शीटर माजिद चौधरी है। इकतीस जुलाई को सिमरनजीत अपने पति हीरा सिंह के साथ बाइक पर सवार होकर मौजपुर की तरफ जा रही थी और तभी गोकुलपुरी फ्लाईओवर के पास उनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। पुलिस के लिए आरोपी माजिद की गिरफ्तारी एक बड़ा चैलेंज थी, लेकिन पुलिस ने माजिद को जैसे ही गिरफ्तार करने की कोशिश की, उसने पुलिस पर फायरिंग कर दी और पुलिस ने भी जवाबी कार्रवाई की। दो गोली माजिद के पैर पर लगी और पुलिस ने उसे धर दबोचा।
बीती इकतीस तारीख को दिल्ली के गोकुलपुरी इलाके में रोड रेज में एक महिला सिमरनजीत कौर की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। इस मामले में दिल्ली पुलिस ने एनकाउंटर कर आरोपी माजिद चौधरी को गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल सिमरनजीत कौर अपने पति और दो बच्चों के साथ बाइक पर सवार होकर गोकुलपुरी के इसी रोड से जो है मौजपुर की तरफ जा रही थी, लेकिन जैसे ही गोकुलपुरी फ्लाईओवर से जस्ट पहले वो पहुंचती है अपने परिवार के साथ तो एक और बाइक वाले से उन, उनकी जो है बाइक टच हो जाती है, जिसके बाद सिमरनजीत कौर के पति और उस बाइक के चालक के बीच में कहासुनी होती है, जिसके बाद मामला खत्म होता है और सिमरनजीत कौर का जो पति है वो अपने परिवार को लेकर बाइक से आगे बढ़ते हैं और जैसे ही वो गोकुलपुरी फ्लाईओवर के ठीक इस जगह पहुंचते हैं तो जो आरोपी है माजिद चौधरी वो पहले से ही बाइक पर ऊपर फ्लाईओवर के ऊपर गोकुलपुरी फ्लाईओवर के ऊपर खड़ा हुआ था और जैसे ही सिमरनजीत कौर का परिवार बाइक पर यहां पहुंचता है वैसे ही जो माजिद है वो गोली चला देता है। गोली जो है सिमरनजीत कौर को ठीक गर्दन के नीचे लगती है, जिसके चलते उसकी मौत हो जाती है। जिसके बाद घटना को अंजाम देने के बाद माजिद चौधरी मौके से फरार हो जाता है। फिलहाल पुलिस की टीमें उसकी तलाश में जगह जगह छापेमारी कर रही थी, लेकिन आज जो सुबह है जो माजिद चौधरी उसका एक एनकाउंटर के बाद जो है दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। एनकाउंटर में दोनों पैरों में माजिद चौधरी के गोली लगी है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है। पुलिस के मुताबिक माजिद पर पहले भी मुकदमे दर्ज हैं कई गंभीर धाराओं में और जो आरोपी माजिद चौधरी है वो उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद जिले का के साहिबाबाद इलाके का रहने वाला है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है, लेकिन दिल्ली में रोड रेज में मामूली सी हुई कहासुनी में जो बाइक आपस में टच हुई उसके बाद मामूली सी कहासुनी को लेकर रोड रेज की घटना को अंजाम दिया गया और मामूली सी बात पर एक महिला की गोली मारकर हत्या कर दी गई। कहीं ना कहीं पुलिस पर भी इस घटना के बाद कई तरह के सवाल खड़े हो रहे थे। ये दिल्ली की कानून व्यवस्था है जिसमें सरेआम तकरीबन सवा तीन बजे के करीब बीती इकतीस तारीख को गोली मारकर हत्या कर दी गई। हालांकि पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया एनकाउंटर के बाद, लेकिन पुलिस पूरे मामले की अब जांच में जुटी हुई है।
दरअसल हीरा सिंह अपनी बाइक से पत्नी के साथ मौजपुर की तरफ जा रहे थे और तभी गोकुलपुरी फ्लाईओवर के पास माजिद चौधरी भी आ गया। दोनों की बाइक टकराते टकराते बची और फिर दोनों के बीच में कहा सुनी हुई। जैसे ही हीरा सिंह अपनी पत्नी के साथ आगे बढ़ गए, वैसे ही माजिद ने फ्लाईओवर से फायरिंग कर दी और वो गोली हीरा सिंह की जगह उनकी पत्नी सिमरनजीत को लग गई, जिससे मौके पर ही उनकी मौत हो गई।
इकतीस तारीख को सिमरनजीत कौर नाम की महिला अपने पति और बच्चों के साथ बाइक पर सवार होकर गोकुलपुरी के इसी फ्लाईओवर के पास से मौजपुर की तरफ जा रही थी और जब आ, सिमरनजीत अपने परिवार के साथ उस आ, जो फुटओवर ब्रिज है उसके पास पहुंची तो वहां पर एक आ, दूसरी बाइक से उनके पति की बाइक जो है वो टच हो गई और जिसके बाद दोनों के बीच में कहासुनी हुई, मामूली कहासुनी हुई और मामला जो है वहीं पर खत्म हो गया। जिसके बाद जो सिमरनजीत कौर है वो अपने पति और बच्चों के साथ बाइक पर सवार होकर जैसे ही इस गोकुलपुरी फ्लाईओवर के ठीक नीचे जहां पर ये दिल्ली पुलिस की जो बैंड है वो लगी हुई है वहां पर पहुंची तो जो आरोपी माजिद चौधरी है वो इस जहां पर कहासुनी हुई थी वहां से बाइक तेजी से चलाकर पहले से ही गोकुलपुरी फ्लाईओवर के ऊपर यहां पर ठीक इसी जगह खड़ा हुआ था और जैसे ही सिमरनजीत कौर अपने परिवार के साथ इस जगह पहुंची जहां पर ये दिल्ली पुलिस की पट्टी लगी हुई है, वहां पर जैसे ही पहुंची तो आरोपी माजिद चौधरी ने यहां से तकरीबन तीस फीट पैंतीस फीट की दूरी से जो है गोली चलाई और गोली जो है वो सीधा सिमरनजीत कौर के गले पर लगी, यानी कि इस फ्लाईओवर से सीधा गोली मारी गई और गोली जो है सिमरनजीत कौर के गले के ठीक नीचे लगी और जिसके चलते उसकी मौत हो गई। फिलहाल माजिद चौधरी का इलाज चल रहा है, एनकाउंटर के बाद उसे गिरफ्तार किया है। उसके पास से आरोपी के पास से जो है एक चोरी की अपाचे मोटरसाइकिल भी बरामद हुई है। उसके पास से एक पिस्टल और दो जिंदा कारतूस जो कि पिस्टल के मैगजीन में थे और एक जिंदा कारतूस जो है वो पिस्टल के चैम्बर में था, वो बरामद हुआ है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है, लेकिन सवाल ये है कि मामूली सी बात को लेकर हुई कहासुनी में कैसे कोई दिल्ली में, देश की राजधानी दिल्ली में एक महिला को गोली।
सिमरनजीत के पति का रो रो कर बुरा हाल है। वो अपने लिए इंसाफ की मांग कर रहे हैं। उनका कहना यह है कि राजधानी की सड़क बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं रह गई है, जिसे जो मर्जी वो पिस्टल टांग कर चल रहा है, कहीं भी किसी को भी गोली मार दे रहा है।
हीरा जी, क्या हुआ था? आप आ, अपनी पत्नी और बच्चों के साथ जा रहे थे?
सर मैं छुट्टी पे था, मैं अपनी फैमिली लेके बुलेट पे मैं बैंक जा रहा था पैसे निकलवाने के लिए।
जी।
मैं यहाँ से सही सलामत जा रहा था, कोई दिक्कत नहीं, गाड़ी स्लो में थी। भजनपुरा क्रॉस कर गया। भजनपुरे से पहले का गोकुलपुरी का ब्रिज आता, उसके पास में हाँ स्पीड ब्रेकर था, मैंने वहाँ ब्रेक ली।
जी, पुल।
ये पीछे से आया, कहीं स्पीड में था, पर इसने गाड़ी टच करी, हल्की सी हुई नहीं हुई मैं नहीं जानता जी। इसने ओवरटेक करके मुझको घूर के देखा, इसने इशारा करा मेरे को, इसने गाली दी मेरे को, मैंने इसको गाली दी। ये तुरंत पुल के ऊपर चढ़ गया, मैं नीचे पुल के नीचे लेफ्ट निकल गया। मेरे बच्चे साथ में बैठे हुए थे। जाने के बाद ये पुल पे खड़ा होकर गाली देने लग गया, गाली देता रहा और साथ में चलता रहा, गाली भी देता रहा, मैं भी मोटरसाइकिल चलता रहा, गाली देता रहा इसको, ठीक होती रही, आपस में चलते भी रहे।
अच्छा, कहा सुनी होती रही
उसके बाद इसने जब ऊपर खड़ा होके कह रहा रुक अभी बताता हूँ। इतनी देर में मैंने गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश करी कि मैं इसको ऊपर से कोई ईंट या पत्थर मेरे सिर में ना मार दे, कहीं बच्चों को ना लग जाए। मैं अपना बचाव करने की कोशिश चाहिए, मैं बचाव कर लेता हूँ। उतने में इसने सामने से शूट कर दिया। मुझे आवाज़ आई पुल से ऊपर से, जब उसने शूट करा मुझे आवाज़ आई, मैंने ऊपर देखा, पीछे मेरा बेटा था तेरह साल का, जसकरण सिंह नाम उसका।
पुल के ऊपर से।
कह रहा पापा मम्मी नीचे गिर गई। जब शोर मैंने मैं देखा पीछे से मेरी मिसेज नीचे गिर गई और मैंने मोटरसाइकिल वहाँ फेंकी, फटाफट उसको उठाया, वो खून में पूरी लथपथ, गोली ही आग लगी उसके। उसको मैंने फिर एक ऑटो में सवारी बैठी थी, मैंने उससे हेल्प मांगी, मैं भाई मुझे प्लीज़ हेल्प दो, आप सवारी उतारो मुझे लेके चलो। मैंने उठा उठा के मिसेज को ऑटो में डाला, ऑटो में डाल के जी टी वी ले गया। जी टी वी पहुंचा हूँ, उन्होंने ई सी जी कराया, ई सी जी सर नॉर्मल आई, दस्ते में खत्म हो गई। इतनी सी बात हुई है, इतने में वो शूट करके वो चला गया।
इतनी मामूली सी बात को लेकर दिल्ली में इससे पहले भी ऐसी घटनाएं हुई हैं, लेकिन आपको नहीं लगता कि कानून व्यवस्था जो है बिल्कुल दिल्ली की खत्म हो चुकी है?
सर बिल्कुल चौपट हुई पड़ी है, चौपट हुई भी। मोदी केजरीवाल पे डाल रहा है और केजरीवाल मोदी पे डाल रहा है, जनता पिस रही है। आम हादसे सर ये हो रहे हैं, रोज न्यूज में कुछ ना कुछ ही आता रहता है, गरीब आदमी मर रहे हैं। सर मैं कहता हूँ मुझे इंसाफ दवाओ, मेरे को इंसाफ चाहिए, बाद में कोई और गरीब आदमी ना मारा जाए इस हालत में किसी के साथ और ना ऐसा हादसा हो। आज मेरा चार साल का बच्चा है छोटा सा, रात को सोता नहीं है। एक तेरह साल का बच्चा सुबह खाली पेट पेपर देने गया। सर मैं बहुत परेशान, मुझे इंसाफ चाहिए सर, और मुझे कुछ नहीं चाहिए। किसी और के साथ ये काम ना हो, गरीब आदमी कोई और ना मारा जाए। हमारी सरकार निकम्मी है, ये कुछ नहीं करती है, एक दूसरे पर फेंकते हैं।
आज पुलिस से आपको पता भी चला होगा कि जो आरोपी है माजिद चौधरी, जिसने गोली चलाई थी आपकी पत्नी के ऊपर, जिसकी वजह से उनकी मौत भी हुई, उसका एनकाउंटर के बाद जो है गिरफ्तार किया।
जी। उसने सर तीन गोली पुलिस वाले पे राउंड करे हैं, तीन उसको मानो, उस पर पुलिस वालों ने उसकी टांगों पे गोली मार के उसको पकड़ा। सुबह चार बजे की बात बता रहे हैं सर जी।
आप भी ये सोच रहे होंगे कि ये रोड रेज होता क्या है जिसमें मर्डर तक जैसी घटना हो जाती है। आपको याद होगा पूर्व क्रिकेटर नवजोत सिंह सिद्धू को भी इस रोड रेज की ही घटना में सजा हुई थी। अगर बहुत ही आसान भाषा में रोड रेज को मैं आपको समझाना चाहूं तो रोड रेज का सीधा मतलब ये होता है कि सड़क पर चलते हुए छोटी बड़ी घटनाओं के कारण आने वाला गुस्सा, रेज। रेज मतलब रोष या आक्रोश।
कभी कभी यही गुस्सा किसी शख्स पर इतना हावी हो जाता है कि वो ये सोच ही नहीं पाता या ये फिक्र भी नहीं करता कि वो सड़क पर चल रहे दूसरे लोगों के लिए कितना और किस हद तक नुकसान पहुंचा सकता है। रोड रेज की घटनाएं लगातार बढ़ रही हैं और इसके पीछे कई सारे कारण हैं। एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि रोड रेज की मुख्य वजह है रोजमर्रा की टेंशन लेकर सड़क पर चलने लगना और फिर लंबे लंबे ट्रैफिक जाम होना, एक दूसरे से आगे निकलने की होड़ है, समय बचाना है, कहीं पहुंचना है, उसी में ओवरटेक करना, हड़बड़ी, ड्रिंक एंड ड्राइव, बिना किसी वजह के तेज हॉर्न बजाना, इसके साथ ही रॉन्ग साइड पर ड्राइव करना या रॉन्ग साइड से आकर ओवरटेक तक करने की कोशिश करना, रसूख, ये तमाम बातें इसमें शामिल है। अब जैसे इस घटना में हुआ, वो हिस्ट्री शीटर तो था ही, और जब उसे ये लगा कि अगले से बाइक टकराते टकराते बच गई है और कहा सुनी हो रही है, तो उसको गुस्सा आ गया। उसे ये लगा कि मेरे पास तो पिस्टल है, मैं तो कुछ भी कर सकता हूँ, मेरे पर कोई गुस्सा कैसे कर सकता है। और उसी सनक में उसने पिस्टल से एक मासूम की जान ले ली। ये रोड रेज है। आजकल रोड रेज के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार टेंशन को माना जा रहा है, क्योंकि आजकल लोगों पर फैमिली और वर्क का प्रेशर इतना ज्यादा है। अगर आपको रोड रेज से बचना है तो घर या दफ्तर से निकलते वक्त थोड़ा सा दिमाग को शांत कर लीजिए। अगर किसी काम के लिए घर से निकल रहे हैं तो थोड़ा समय से पहले निकल जाएं, जिससे कि ट्रैफिक जाम की टेंशन ना रहे और फिर जल्दबाजी के चक्कर में आप इस जाम के अंदर झुंझुलाए नहीं। मेरी ये तमाम बातें हो सकता है आपको लग रही होंगी ये तो बड़ी छोटी बातें हैं, इस इससे तो हमें पता ही है, हम तो जानते ही हैं, हम तो आए दिन रोज ही तो सड़क पर निकलते हैं, लेकिन इन्हें दोहराने की ज़रूरत है, इसलिए क्योंकि जिस स्ट्रेस के साथ आप सड़क पर निकलते हैं, कई बार आप अपनी गाड़ी पर से भी संतुलन खो देते हैं। आप गाने सुन लें, किसी अपने से बात कर लें, शराब पीकर ड्राइव तो कतई ना करें। ये तमाम वो चीज़ें हैं जिसे अगर आप नियमित रूप से अपनी दिनचर्या में फॉलो करते हैं तो शायद रोड रेज जैसी घटना से आप बच जाएं, क्योंकि आपको ये नहीं पता कि जब आप घर से निकलते हैं, सड़क पर आप अपनी गाड़ी चला रहे हैं, तो आप तो बेकसूर हैं, लेकिन ये हो सकता है कि उस सड़क पर चलने वाला कोई गुस्सा लिए घूम रहा हो और हो सकता है कि इसी लड़ाई झगड़े में आपकी भी जान पर बन आए। मैं डरा नहीं रही हूँ, सिर्फ चेता रही हूँ। अब बात अगली खबर की, बात मॉनसून के कहर की। अगस्त में देश के बाईस स्टेट सैलाबी संकट के अटैक से जूझ रहे हैं और सबसे ज्यादा तबाही हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में मची हुई है।
हिमाचल प्रदेश में पांच में से ज्यादातर इलाके ऐसे हैं जहां पर बादल फटने के कारण हालात बिगड़े हुए हैं। उनचास लोग अभी भी लापता हैं। शिमला के समेज खड्ड की सबसे ज्यादा तबाही की तस्वीरें सामने आई हैं। तमाम लोग जो लापता हुए हैं उनकी तलाश में एन डी आर एफ और आर्मी युद्ध स्तर पर रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही है। केदारनाथ ट्रैक पर बाईस सौ से ज्यादा लोगों को रेस्क्यू किया जा चुका है। सेना की मदद ली जा रही है। चिनूक और एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर को रेस्क्यू के लिए लगाया गया है। अलग अलग टीम दिन रात लोगों को बचाने में जुटी हुई है। पांच हेलीकॉप्टर्स की मदद ली जा रही है। केंद्र सरकार के लगातार दो स्टेट्स पर नजर बनी हुई है। गृह मंत्री अमित शाह ने फोन पर आज बात करके हर संभव मदद का भरोसा दोनों ही राज्य सरकारों को दिया है। शिमला जिले की बात करते हैं, जहां रामपुर में सबसे ज्यादा हालात मुश्किल हैं। समेज खड्ड में बादल फटने की वजह से पैंतीस से ज्यादा लोग लापता है। एन डी आर एफ के साथ आर्मी का भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। लोग अपनों से बिछड़ने के बाद फूट फूट कर रो रहे हैं। आर्मी के जवान अपनी जान पर खेलकर लोगों की जिंदगी को कैसे बचाने में जुटे हुए हैं, इसकी तस्वीरें आपके सामने हैं। रेस्क्यू टीम बचाव के काम में जी जान से जुटी हुई है।
हम यहाँ पर मौजूद हैं समेज के, जहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। ये आप तस्वीरें देख रहे हैं कि पानी का बहाव काफी ज्यादा होने की वजह से जो ऑपरेशन है उसमें काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जो अधिकारी हैं, जो जवान हैं या आर्मी के जवान उस पार जा रहे हैं। ये तस्वीर इस वक्त हम आपको यहाँ से दिखा रहे हैं कि किस तरह से अपनी जान जोखिम में डालकर यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो आर्मी और एन डी आर एफ के जवानों के द्वारा यहाँ पर किया जा रहा है। ये तस्वीरें यहाँ पर आपके सामने हैं। तमाम जो अधिकारी हैं वो यहाँ पर इस वक्त आप देख सकते हैं कि मौजूद हैं। तमाम I T B P और उसके अलावा एन डी आर एफ, आर्मी, सभी यहाँ पर लोग जो हैं वो लगे हुए हैं। वो देखिए आप कि वहाँ पर रस्सा फेंका गया है सामने जवान की तरफ, अब वहाँ से भी कुछ लोगों को उस तरफ जाना है, तो कुछ इसी तरह रस्से के सहारे जो हैं वो वहाँ पर कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से इस तेज बहाव को पार किया जा सके ताकि जो लोग हैं वो वहाँ पर पहुँच सकें। ये तस्वीरें जो हैं वो इस वक्त ये हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं और ये कुछ ही घर जो हैं वो बचे हैं यहाँ पर। ये तस्वीरें देखेंगे तो कुछ ही घर जो हैं वो बचे हैं। क्या उसके अंदर कोई जिंदा है, कोई या बच गया है, या कोई अंदर कुछ ऐसा उनको तलाश जो है यहाँ पर की जा रही है। ये इस वक्त तस्वीरें यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन की यहाँ पर लगातार जो है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि तमाम आर्मी के एन डी आर एफ के जवान जो है किस तरह से अपनी जान जोखिम में डालकर जो पूरा ऑपरेशन है उसको अंजाम दे रहे हैं। पानी का बहाव, क्योंकि छोटा सा नाला था जो बड़ी नदी का रूप ले चुका है और काफ़ी ज़्यादा पानी इस वक्त इसमें है और जाहिर तौर पर इसी वजह से ऑपरेशन में भी काफ़ी दिक्कत जो है आ रही है।
शिमला के समेज खड्ड में एन डी आर एफ की टीम पूरे इलाके में सर्च ऑपरेशन चला रही है। पूरे हिमाचल की बात करें तो उनचास लोग मिसिंग है। पीएम मोदी और अमित शाह लगातार हालात पर नजर बनाए हुए हैं। अमित शाह ने सीएम सुक्खू से बात करते हुए हर संभव मदद का भरोसा दिया है। शिमला जिले के रामपुर एरिया में बसा हुआ समेज का एक गांव खंडहर में तब्दील हो चुका है। बचे हैं तो केवल तबाही के निशान। स्कूल कैंपस सब बर्बाद हो चुका है। लोगों की गृहस्थी यहां पर बर्बाद हो चुकी है। जिंदगी की तलाश में सेना और आपदा प्रबंधन की टीम चप्पे चप्पे पर अपना ऑपरेशन चला रही है। मलबे को हटाने का काम जारी है। फिलहाल वहां की स्थिति क्या है, देखिए पुनीत परिंजा की रिपोर्ट।
ये सरकारी स्कूल है जिसका काफ़ी हिस्सा तो जो बह गया है, लेकिन अब ये मात्र दो कमरों का ढांचा जो है वो बचा है। और आगे क्योंकि गाद काफ़ी ज़्यादा है लिहाजा आगे जाना थोड़ा मुश्किल है। सामने आप देख सकते हैं कि फर्नीचर है, कुर्सियां पड़ी हैं और साथ ही खिड़कियों को तोड़कर आए बड़े बड़े पत्थर जो हैं वो भी आपको अंदर नजर आएंगे। एक तस्वीर यहाँ पर जो नजर आती है वो इस ट्रॉफी की तस्वीर है जो मैं आपको दिखाने की कोशिश यहाँ पर करता हूँ। ये शायद zonal level under nineteen girls minor games का टूर्नामेंट था दो हज़ार तेईस का, और ये विनर है बैडमिंटन की। ये ट्रॉफी जो है वो इस समय यहाँ पर आपको दिख रही है। ये ज़्यादा जो ज़्यादा हैं वही यहाँ पर बची हैं, बाकी सब स्कूल जो है वो खंडर में तब्दील हो चुका है। छत से पंखे गायब हैं, इधर उधर जहाँ तहाँ मलबा पड़ा है, टूटे फूटी टीन्स यहाँ पर आ गई हैं। और इसके पीछे काफ़ी ज़्यादा बड़ा ग्राउंड होता था, तो अब वो जो ग्राउंड है वो नदी में तब्दील हो चुका है। साथ में ये कार आपको नज़र आएगी, ये कार आप देख रहे हैं। एन डी आर एफ के जवान यहाँ पर लगातार छानबीन कर रहे हैं, बचाव कार्य उनके द्वारा किया जा रहा है। ये तस्वीर इस वक्त आपके सामने है कि हालत जो है, ये पानी के बहाव इतना ज़्यादा था कि खिलौने की भांति जो कार है वो यहाँ पर आकर रुक गई है और जहाँ तहाँ तबाही का मंजर जो है वो नज़र आ रहा है। तो ये तस्वीर जो है इस वक्त आप देख रहे हैं। और इसकी दूसरी तरफ मैं दिखाऊं तो ये देख सकते हैं आप कि इस बिल्डिंग के साथ जो है ये बड़े बड़े पत्थर हैं, ये पत्थर जो नदी के साथ बहकर आए थे उस उसके चलते पूरा स्कूल जो है वो क्षतिग्रस्त हुआ है। और यहाँ पर पहले प्लेग्राउंड होता था, बैडमिंटन की ट्रॉफी मैंने आपको दिखाई तो कहते हैं कि यहाँ पर बैडमिंटन का ही ग्राउंड हुआ करता था, जो कि सब अब नदी और ये नाले के रूप में तब्दील हो चुका है। और बचे हैं तो यहाँ पर बड़े बड़े पत्थर बचे हैं जो शायद ये स्कूल जो है उसको रोक पाने में, ये इमारत उनको रोक पाने में थोड़ी सक्षम थी, लिहाजा बाकी तो पूरा स्कूल ही बह गया है।